हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। दोस्तों, इस समय Al Rajhi Bank में अपना अकाउंट ओपन करना बहुत ही मुश्किल है। आप जब अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको बार-बार एरर आएगा और आपका अकाउंट ओपन नहीं होगा। तो मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे बिना कोई टेंशन के बहुत ही आसानी से आप अपना अकाउंट Al Rajhi Bank में कैसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए और देरी नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगता है तो लाइक कर दें और आगे भी इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव यूज़फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करके यहाँ से Al Rajhi Bank application को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करके एप्लीकेशन को ओपन कर लें। अब बिकम ए मेंबर पर क्लिक करें, लोकेशन को इनेबल कर दें। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। दोस्तों, मोबाइल नंबर वही देना है जो आपका अबशेर से रजिस्टर्ड होगा, दूसरा मोबाइल नंबर नहीं देना वरना आपका अकाउंट ओपन नहीं होगा। ओके, अब यहाँ पर अपना अबशेर वाला मोबाइल नंबर इंटर करना है। इसके बाद अकामा नंबर इंटर करें। मोबाइल नंबर अकामा नंबर इंटर करने के बाद टर्म्स एंड कंडीशन पर टिक आउट करके कंफर्म पर क्लिक कर दें। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर दें। अब यहाँ सबसे पहले है प्रोफेशन, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको अपना प्रोफेशन सेलेक्ट कर लेना। आपका क्या जॉब है, अपना जॉब को सेलेक्ट कर लें। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी देना है। इसके बाद है प्राइमरी इनकम सोर्स, आपका इनकम कैसे होता है उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे मुझे सैलरी मिलता है तो मैं यहाँ पर सैलरी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मंथली इनकम, आपका कितना इनकम है अपना इनकम टाइप कर दें। इसके बाद है वैट टैक्स नंबर, इसे रहने दें, इसमें कुछ नहीं करना है। इस सारा डिटेल सबमिट करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। दोस्तों, ये है नफ़ात। आपको अकाउंट ओपन करने के लिए आपका नफ़ात में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। आप नफ़ात एप्लीकेशन के ज़रिए अपना वेरिफिकेशन करा के ही अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जैसे मेरा नफ़ात में रजिस्ट्रेशन नहीं है तो पहले मुझे नफ़ात एप्लीकेशन में अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो इसके लिए यहाँ ओपन नफ़ात एप्लीकेशन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ से नफ़ात एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद एप्लीकेशन को ओपन कर लें। सेटिंग पर क्लिक करके यहाँ इंग्लिश को सेलेक्ट कर लें, जिससे आपका एप्लीकेशन लैंग्वेज इंग्लिश में हो जाएगा। अब इसके बाद आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है।
यहाँ आपको अपना अकामा नंबर इंटर करना है और इसके बाद आपको यहाँ अपना अबशेर का पासवर्ड इंटर करना है। जी हाँ दोस्तों, अबशेर का जो पासवर्ड होगा आपको उस पासवर्ड को यहाँ इंटर करना है। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। अभी आपके अबशेर का रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर दें। अब यहाँ नफ़ात एप्लीकेशन का सिक्स डिजिट का पिन बनाना है। इसी पिन से आप नफ़ात में किसी भी रिक्वेस्ट को अप्रूव करा सकते हैं, इसलिए यह पिन को आपको याद रखना है। तो मैं भी अपना यहाँ पर पिन क्रिएट कर लेता हूँ। दोबारा से पिन इंटर करें कंफर्म करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फेस स्कैन करना है। इसके लिए यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करें। फेस स्कैन होने के बाद आपका नफ़ात एप्लीकेशन का सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। अब फिनिश पर क्लिक कर दें। अब वापस से चलते हैं Al Rajhi Bank एप्लीकेशन में। फिर से यहाँ पर क्लिक करें। देखिए यहाँ मुझे 41 नंबर मिला है। इस नंबर को मुझे नफ़ात एप्लीकेशन से वेरीफाई करना होगा। इसके लिए यहाँ ओपन नफ़ात एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, मुझे नफ़ात एप्लीकेशन में Al Rajhi Bank की तरफ से रिक्वेस्ट आ चुका है। अब इसे यहाँ से एक्सेप्ट करना है, फिर प्रोसीड पर क्लिक करना है। मेरा नंबर था 41, तो मैं यहाँ पर 41 नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब नफ़ात एप्लीकेशन का पिन इंटर करना है। फिर मुझे अपना फेस स्कैन करना होगा। फेस स्कैन होने के बाद आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब वापस से चलते हैं Al Rajhi Bank एप्लीकेशन में। तो यहाँ रिटर्न टू Al Rajhi Bank पर क्लिक करें। अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, मतलब आपको यहाँ आपका एड्रेस देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों यह तभी आएगा जब आपका नेशनल एड्रेस प्रूफ बना हुआ होगा। अगर आपका नेशनल एड्रेस प्रूफ नहीं बना है तो फिर यह नहीं आएगा। अगर आपका नेशनल एड्रेस प्रूफ नहीं बना हुआ है तो आप इस वीडियो को देखकर आसानी से अपना नेशनल एड्रेस प्रूफ बना सकते हैं। ओके, आपको यहाँ पर दो काम और करना है। पहला है रीजन, आप किस एरिया में रहते हैं, और दूसरा अपना सिटी को सेलेक्ट कर लें। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। आप सिंगल है या मैरिड है उसे सेलेक्ट कर लें। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, आप किस कंट्री से हैं यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अपना कंट्री का सिटी नेम इंटर करना है। अब आपको यहाँ पर नो को सेलेक्ट करके नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करते जाना है। दोस्तों ये रहा आपका Al Rajhi Bank एप्लीकेशन का यूज़र नेम और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड बना लेना। इसी यूज़र नेम एंड पासवर्ड से आप अपना Al Rajhi Bank एप्लीकेशन को लॉगिन कर पाइएगा। तो इसलिए आप इस यूज़र नेम एंड पासवर्ड को नोट कर लें ताकि आप भूलें नहीं। तो चलिए मैं भी यहाँ पर अपना पासवर्ड बना लेता हूँ। पासवर्ड टाइप करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर दें।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना Al Rajhi bank ATM card का पिन सेट करना है। इसी पिन से आप अपना new Al Rajhi bank ATM card को इस्तेमाल कर पाइएगा। तो इसलिए आप जो भी पिन बनाते हैं आप उस पिन को नोट कर लें ताकि आपको याद रहेगा। ओके, मैं भी अपने एटीएम कार्ड का पिन सेट कर लेता हूँ। दोबारा से पिन इंटर करना है कंफर्म करने के लिए। अब आपको यहाँ कंफर्म पर क्लिक करना है, प्रोसीड पर क्लिक करें। ओके दोस्तों, मेरा Al Rajhi bank account बन चुका है, लेकिन दोस्तों अभी यह इनकम्प्लीट कंडीशन में है। आगे अभी और बहुत कुछ करना है, तब जाकर मेरा अकाउंट कंप्लीट होगा, मेरा अकाउंट एक्टिव होगा। ओके, तो अभी आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो ये मेरा अकाउंट ओपन हो चुका, लेकिन अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ। अभी आपको क्या करना है कि आपको अपना Al Rajhi bank application को लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद फिर से एप्लीकेशन को लॉगिन करें। Al Rajhi bank का user name and password enter करें। इसके बाद लॉगिन टू प्रोसीड पर क्लिक कर दें। अब यहाँ add device to trusted list पर क्लिक करें। रिसीव ए कॉल पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना, अभी आपके पास में Al Rajhi bank की तरफ से कॉल आएगा। कॉल आने से पहले आपको इस तरह का एक ओटीपी आएगा, आपको इस ओटीपी को नोट कर लेना क्योंकि आपको इस ओटीपी को आगे जाकर इंटर करना है। ओके, मेरा कॉल आ चुका है तो मैं इस कॉल को रिसीव करता हूँ। डिवाइस रजिस्टर करने के लिए जितना नंबर आपको प्रेस करने के लिए कहा जाए आपको उस नंबर को प्रेस करना है। जैसे मुझे पाँच नंबर प्रेस करने के लिए कहा गया है तो मैं यहाँ पर पाँच नंबर को प्रेस कर देता हूँ। इसके बाद आपको ओटीपी इंटर करने के लिए कहा जाएगा, तो आपको वही ओटीपी इंटर करना है जो अभी आपको कॉल आने से पहले मिला था। ओटीपी इंटर करने के बाद कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करना है, फिर से लॉगिन पर क्लिक करें, दोबारा से अपना user name and password enter करके लॉगिन पर क्लिक करें। अब आपके बैंक रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर दें और इस तरह से फाइनली आपका Al Rajhi bank account बनकर तैयार हो जाएगा। अब आप अपना Al Rajhi bank application का यूज़ कर सकते हैं और अपना Al Rajhi bank ATM card Al Rajhi bank जाकर कियोस्क मशीन से अपना एटीएम कार्ड प्रिंट करके ले सकते हैं। I hope दोस्तों अभी आप आसानी से Al Rajhi bank में अपना अकाउंट ओपन कर पाइएगा। आज के वीडियो में इतने ही दोस्तों। अगर आपके मन में कोई डाउट है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका कमेंट का जितना जल्दी हो सकेगा रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आगे इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव यूजफुल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.